हेलो फ्रेंड नमस्कार और आप दोस्तों अमारे इस्ट्रिश चैनल पर सभी आदर्स क्रेडिट कॉपरेटिव सुसाइटी निवेशकों का आरगी स्वागत है दोस्तों आज आपके लिए बड़ी खुश्च खबरी वाली खबर यहां दोस्तों जिसका बहुत बेसबरी से इ कुछ खड़े नियम बनाए गए है आए दोस्तों देखते हैं पूरी खबर क्या है खबर सुनाने से पहले आफसे हमारा नुरोध है कि हमारी वीडियो को आफ शेयर करना ना भूले क्योंकि दोस्तों ये बड़ी खबर सभी निवेशकों तक आप पहुचा है तो दोस्तों सरकार ने पहली बार सक्त कदम उठाए हैं, अब राज्य सरकार ने यह किया है कि राज्यस्तान में किसी भी नई क्रेडिट कॉपरेटु सुसाइटी का पंजियन नहीं होगा, यही नहीं मौझूदा क्रेडिट सुसाइटियों के लिए भी यह ज़रूरी कर दिया है कि वे नि आडिट के लिए आडिट भी केवल विवाग के ही आडिटर से करानी होगी, यहां दोस्तों सहायकारी रेजिट्रार डाक्टर नीरज ने पंवन में सुक्रवार को परदेश में संचालिस सभी कॉपरेटिव सुसाइटी के परदी नितियों को बलाकर यह बैठक में आदेश जारी किये, उन्होंने बताया कि परदेश में 337 निश्करिया सुसाइटी के आवास वैसाय में लाकर पंजियन रत करने की कारवाई की जाएगी, परदेश में करीब 1300 क्रेटिट कॉपरेटिव सुसाइटी पंजिक रहते हैं, इनमें से 72 मल्टि स्टेट सुसाइटी है, जि जाच चल रही है, सरकारी बैंक में जमा कराएंगे राशी जिया, दोस्तों सभी क्रेटिट सुसाइटी अपनी प्यपोजिट केंदरे सहकारी बैंक में 21 अक्वर तक जमा कराएंगे, ऐसी प्यपोजिट पर कई बैंकों दौरा 0.50% अतरिक्ट व्याद दिया जाएगा, जि सहकारी बैंक में जमा कराना होगा, तो दोस्तों ये बड़ी न्यूज आपको इस्टी न्यूज चैनल से दी जा रही है, खबर अगर आपको पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों, तो मिलता हैं फिर किसी नेक्ष्ट वीडियो में कुछ अच्श अच्छ?